सभी व्यूअर्स नमस्कार। आज की इस वीडियो में आप लोगों को दिखाएंगे इनकम टैक्स में TA की salary slip. TA यानी कि tax assistant. Income tax department में जो टैक्स असिस्टेंट होते हैं उनकी कितनी Salary होती है वो salary slip आप लोगों को दिखाएंगे। अभी थोड़ी देर में आप लोगों को स्क्रीन पर salary slip दिखेगी, आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लेना। और आपको salary slip के सारे कंपोनेंट्स एक्सप्लेन करूंगा, यानी कि Salary बनाते हो जिन जिन चीजों का यूज होता है वो सारी चीजें आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। आप लोगों को बता दूं कि जो इनकम टैक्स TA है ना, ये लेवल फोर की जॉब होती है। जैसे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर और जीएसटी इंस्पेक्टर लेवल फोर यानी कि छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, वैसे ही इनकम इनकम टैक्स में TA लेवल फोर की जॉब है। तो आप लोगों को इतने अच्छे से हर चीज एक्सप्लेन कर दूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग लेवल फोर या किसी भी लेवल का कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर की salary slip आप लोग खुद भी बना पाओगे। जब आप लोग ये चीजें समझ लोगे ना तो आप लोगों को सारा अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अभी आप लोगों को salary slip भी दिखाऊंगा। और ये बता दूं कि इस पोस्ट पर लगते कैसे हैं, जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को बता देता हूं कि SSC cgl नाम का एग्जाम होता है। SSC cgl के एग्जाम के थ्रू आप लोग इनकम टैक्स में TA लग सकते हैं। इनकम टैक्स में TA भी उसी एग्जाम के थ्रू लगते हैं, इंस्पेक्टर भी उसी एग्जाम के थ्रू लगते हैं। वो आपको पोस्ट प्रेफरेंस फिल करनी होती है, जो आप पोस्ट प्रेफरेंस फिल करते हो उसके अकॉर्डिंग आपको पोस्ट मिलती है और आपके रैंक और मार्क्स के अकॉर्डिंग, यानी कि जितने अच्छे मार्क्स और जितनी अच्छी रैंक होगी उतनी अच्छी पोस्ट मिलेगी और उतनी अच्छी आपको जो जोन मतलब जो लोकेशन होगी ना वो लोकेशन भी आपको उस हिसाब से ही दी जाती है। और जो लोग मुझसे SSC cgl की प्रिपरेशन के लिए बुक्स के बारे में पूछते हैं ना, बहुत लोग मुझे मैसेज और कमेंट्स करते हैं इसके रिगार्डिंग, तो भाई उनको बता दूं कि previous year question maximum practice किया करो। किरण पब्लिकेशन की बुक्स आती हैं, मैं खुद भी किरण पब्लिकेशन की बुक से पढ़ा था, इसलिए मैं आप सब लोगों को यही रिकमेंड करता हूँ। बहुत पुराना पब्लिकेशन है, बहुत रिलायबल पब्लिकेशन है, बहुत अच्छा कंटेंट रहता है। किरण पब्लिकेशन की आपको हर चैप्टर की, मतलब हर सेक्शन की बुक्स मिल जाएंगी, जैसे मैथ्स की, रीजनिंग की, जीके की, इंग्लिश की। Chapter wise and type wise previous year questions वाली बुक आप लोगों को लेनी है। बुक्स तो बहुत आती हैं, टीसीएस पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चंस की भी आती हैं, वो भी बहुत अच्छी बुक्स हैं। लेकिन अगर आपके पास समय है तो आप लोग chapter wise and type wise जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वाली बुक होती है ना, वो बुक आप लोग ले लेना। इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये आपकी प्रिपरेशन में आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी, बहुत अच्छा पब्लिकेशन है और मैं खुद इसी से पढ़ा हूँ, इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ। तो अब फटाफट से बात कर लेते हैं salary slip के बारे में। देखो, सबसे पहले सबसे ज़रूरी चीज़ होती है बेसिक पे, बाकी सारी चीज़ें बेसिक पे के हिसाब से चलती है। अब basic pay income tax TA की कितनी होती है? Basic pay income tax TA की होती है पच्चीस हजार पांच सौ। अभी आप लोगों को salary slip दिखाएंगे, स्क्रीन पर आएगी अभी कुछ समय में, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। उसके बाद डीए कितना होता है? देखो, DA time to time change होता रहता है। डीए यानी कि डियरनेस अलाउंस, यानी कि महंगाई भत्ता। जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है समय के साथ साथ चेंज होता रहता है। करंटली अड़तीस परसेंट है, हो सकता है कुछ समय में और इंक्रीज हो जाए। तो अड़तीस परसेंट में बेसिक पे हो गया छियानवे सौ नब्बे रुपए। उसके बाद एचआरए, देखो एचआरए के ना अलग अलग तीन स्लैब्स होते हैं, तीन सिटीज होती हैं, एक्स सिटी, वाई सिटी और जेड सिटी। उसके अकॉर्डिंगली एचआरए के स्लैब्स होते हैं नौ परसेंट, अठारह परसेंट और सत्ताईस परसेंट।
ये करंटली 9, 18 और 27 ये स्लैब चल रहा है। लेकिन जो salary slip अभी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं, आप लोगों को स्क्रीन पर salary slip दिख रही होगी, ये salary slip जिस ऑफिसर की है वो ऑफिसर करंटली गोवा में पोस्टेड है। तो गोवा में जो एचआरए है, गोवा में एचआरए है 18%, तो इसलिए इस salary slip में 18% आप लोगों को एचआरए दिख रहा होगा। आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लेना। सिटी के अकॉर्डिंगली थोड़ा सा Salary में वेरिएशन आ जाता है, तो 18% ऑफ एचआरए हो गया 4590। फिर टीपीटी की अगर बात करें तो यहाँ जो टीपीटी है वो है चौबीस सौ चौरासी, टोटल हो गया बयालीस हजार दो सौ चौसठ। लेकिन एक और कंपोनेंट होता है जो आपकी Salary का ही पार्ट होता है, लेकिन वो salary slip में रिफ्लेक्ट नहीं होता। आपको जो salary slip अभी दिखाई दी उसमें वो कंपोनेंट नहीं दिखा होगा। वो इसलिए नहीं दिखता क्योंकि वो गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन होता है और डायरेक्टली आपके अकाउंट में आता है। देखो एनपीएस होता है न्यू पेंशन स्कीम, इसमें क्या होता है आपकी Salary का 10% काट के वो कंट्रीब्यूशन उसमें डाल दिया जाता है, लेकिन उस वही कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट भी देती है और गवर्नमेंट देती है चौदह परसेंट, चौदह percent of basic pay plus DA, जो कि हो गया उनचास सौ छब्बीस रुपए। तो ये आपकी salary slip में नहीं दिखेगा, लेकिन ये जाएगा आपके अकाउंट में ही, तो ये आपका ही तो पैसा है ना, ये आपकी Salary का ही तो पार्ट हुआ। तो अगर हम इसको टोटल करते हैं तो टोटल हो जाता है सैंतालीस हजार एक सौ नब्बे रुपए। तो ये आपकी Salary है। अगर हम टेक्निकली बात करें तो एक इनकम टैक्स के TA की ये Salary है, और जो ये आप लोगों को Salary दिखाई थी ये वो Salary है जो आपकी salary slip में दिखती है। लेकिन इसमें ना कुछ मैंडेटरी डिडक्शंस होते हैं, जैसे कि आप लोगों का इनकम टैक्स कटेगा, सीजीएचएस हो गया, जो ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम हो गई, और कुछ चीजें होती हैं जो बेसिक डिडक्शंस होते हैं वो इसमें से डिडक्ट हो जाते हैं, और जो कैश इन हैंड Salary होती है वो थोड़ी सी इससे कम होती है। लेकिन टेक्निकली अगर बात करें तो टेक्निकली एक इनकम टैक्स के TA की ये Salary होगी, लेकिन एक्स वाई जेड सिटी मैंने आप लोगों को बता दिया कि सिटीज के हिसाब से Salary चेंज हो जाती है। तो भाई एक इनकम टैक्स के TA को इतनी अच्छी Salary मिल रही है, और इनकम टैक्स में तो फिलहाल प्रमोशंस भी इतने फास्ट हैं कि जो TA हैं वो 5-6 साल में इंस्पेक्टर बन जाते हैं। तो भाई इससे ज्यादा और आप लोगों को क्या चाहिए? देखो इतनी अच्छी Salary मिली है, इन चीजों को देखकर आप लोग मोटिवेट हुआ करो। ये सारी चीजें जो हम आपको बताते हैं आपकी मोटिवेशन के लिए बताते हैं, आपको मोटिवेट करने के लिए, ताकि आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर पाओ। बस मन लगाकर पढ़ाई करते रहो भाई। जो अभी गोल्डन चांस चल रहा है आप लोगों का, जो इस समय चल रहा है ना, ये गोल्डन चांस है एक सरकारी नौकरी पाने का, क्योंकि सरकारी नौकरियों का भंडार आ रहा है अभी। तो इस समय को, इस, इस चीज को मतलब यूटिलाइज करो, इसको अपने हाथ से मत जाने दो। और कोई भी बढ़िया सी जबरदस्ती सरकारी नौकरी ले लो, चलो जबरदस्त नहीं भी मिले, कोई कम लेवल वाली भी अगर आप लोगों को सरकारी नौकरी मिल जाए तो ले लो, ताकि एक बार आपको नौकरी मिल जाएगी ना, आपको एक जॉब सिक्योरिटी रहेगी और आप फर्दर और अपने एम के लिए अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे। कोई डाउट रह गया हो, कुछ भी रह गया हो, पूछ लेना हमसे कमेंट में। वीडियो अच्छी लगे तो मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर करो। हमारा नया चैनल है Kapoor GuruCool क्लासेस, उसको सब्सक्राइब करो। ठीक है, फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।